नमस्कार दोस्तों, करियर पॉइंट यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए यहाँ पर सामान्य विज्ञान की Revision Class लेकर आए हैं। दोस्तों आज इस टेस्ट के अंदर हम आपको देंगे टॉप थर्टी क्वेश्चन, जिनका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है। दोस्तों अगर आप लोग railway, NTPC, group D, SSC, CGL, CHSL, CPO, UPSC, UP Lekhpal, Delhi police head constable, CISF head constable, army, air force, navy या कोई भी आपका टेट एग्जाम हो, H TET, C TET, UP TET, सभी एग्जाम्स के लिए आज की क्लास मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगी, पूरी पूरी लाभदायक रहेगी। दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए जितना हो सके, ताकि सभी लोग इस वीडियो का पूरा पूरा फायदा उठा सकें। दोस्तों चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। देखिएगा आज का पहला क्वेश्चन। फ्रेंड्स देखिए आज का पहला क्वेश्चन है, जीवाणुओं की साधारण आकृति क्या होती है? चार ऑप्शन दिए गए हैं आपको, छड़ रूपी, गोल, सर्पिल या कोमा रूपी। तो देखिए इसका सही आंसर क्या होगा, छड़ रूपी। ऑप्शन ए हमारा जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। जीवाणु की जो साधारण आकृति होती है वो एक छड़ रूपी होती है, छड़ के आकार की होती है। ठीक है, इसको याद रखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन देखिए, वास्तविक केंद्रक अनुपस्थित होता है। तो देखिए किसके अंदर, इसका सही आंसर देखते हैं, चलिए जीवाणुओं में। ऑप्शन सी हमारा सही होगा। जीवाणु जो होते हैं उनके अंदर वास्तविक केंद्रक अनुपस्थित होता है, लेकिन दोस्तों देखिए कवक, लाइकेन और हरे शैवाल, इन सभी के अंदर वास्तविक केंद्र जो उपस्थित होता है और जीवाणु के अंदर अनुपस्थित। याद रखिए, इंपॉर्टेंट है ये भी। अगला क्वेश्चन देखिए, नाइट्रोजन यौगिकीकरण में निम्नलिखित में से कौन सी फसल सहायक है? सही आंसर होगा इसका फली या बीन्स। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नाइट्रोजन यौगिकरण में फली या बीन्स जो होते हैं वो सहायक फसल है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से ऐसा कौन सा रोग है जो जीवाणु के कारण होता है? इसका सही आंसर होगा फ्रेंड्स हैजा रोग। ऑप्शन डी हमारा वो राइट आंसर होगा। हैजा एक ऐसा रोग है जो जीवाणु के द्वारा होता है। अगला क्वेश्चन देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिएगा, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? चार ऑप्शन है, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया, वायरस, निमेटोड। इसका सही आंसर क्या होगा देखिए फटाफट कमेंट भी कर दीजिएगा अगर आता हो तो। देखिए इसका सही आंसर हो जाएगा बैक्टीरिया। ऑप्शन बी वो हमारा राइट आंसर होगा। बैक्टीरिया की वजह से दूध जो है वो खट्टा होता है हमेशा। अगला क्वेश्चन, हाइड्रोफोबिया, हाइड्रोफोबिया रोग किसके द्वारा उत्पन्न होता है? तो देखिए फ्रेंड्स ये एक अनुवांशिक रोग है, ठीक है, और इसका सही आंसर होगा विषाणु। ऑप्शन सी हमारा सही हो जाएगा। विषाणु के द्वारा हाइड्रोफोबिया रोग होता है, एक अनुवांशिक रोग होता है हाइड्रोफोबिया। याद रखिए ये भी आपसे एग्जाम में पूछ सकता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, चलिए, शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? किसकी बनी होती है? सेल्यूलोज की। ऑप्शन सी है वो हमारा राइट आंसर होगा। जो शैवालों की कोशिका भित्ति होती है वो बनी होती है सेल्यूलोज की। अगला क्वेश्चन, चावल की फसल के लिए जैव उर्वरक का कार्य कौन करता है? देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक चैनल को ज्वाइन नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में वीडियो को लाइक करिए, शेयर जरूर कर दीजिएगा। देखिए चावल की फसल के लिए जैव उर्वरक का कार्य करता है कौन? नील हरित शैवाल। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर होगा। याद रखिए नील हरित शैवाल यहाँ पे सही आंसर। अगला क्वेश्चन, वृक्षों की छाल पर उगने वाले कवक कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? कार्टिकोल्स। ऑप्शन ए है वो हमारा राइट आंसर होगा। वृक्षों की छाल पर जो कवक उगते हैं उनको बोला जाता है कार्टिकोल्स। याद रखिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, ये भी अच्छा क्वेश्चन है, देखिएगा, एथलीट फुट नामक बीमारी किससे उत्पन्न होती है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, इसका सही आंसर होगा कवक। ऑप्शन बी है वो हमारा राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, पेड़ों की छाल पर उगने वाले लाइकेन को क्या कहा जाता है? क्या कहा जाता है? देखिएगा corticoles. Option A right answer. जो पेड़ों की छाल होती है उन पर जो लाइकेन उगते हैं उनको बोला जाता है corticoles. Very important question, exam में कई बार रिपीट हुआ है, याद रखिएगा इसको। नेक्स्ट देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक जीवित जीवाश्म है? जीवित जीवाश्म कौन सा होता है? देखिएगा साइकस। ऑप्शन ए सही आंसर। नेक्स्ट देखिए, हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा है? हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा होता है? प्रकंद होता है। ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिए, रक्त समूह की खोज किसने की थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा लैंडस्टीनर। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा, रक्त समूह की खोज लैंडस्टीनर के द्वारा की गई। अगला क्वेश्चन है, टीबी रोग में लगने वाले बीसीजी के टीके की खोज किसने की थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा एडवर्ड कैलमिटी व कालमेट ग्यूरिन। ठीक है, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा। टीबी रोग में देखिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है, जो बीसीजी का टीका है इसकी खोज एडवर्ड कैलमिटी व कालमेट ग्यूरिन के द्वारा की गई थी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कोशिका की खोज किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कोशिका की खोज किसने की थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा रॉबर्ट हुक। ठीक है, कोशिका की खोज जो है रॉबर्ट हुक के द्वारा की गई थी। ऑप्शन बी आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, कोशिका में केंद्रक की खोज किसने की थी? कोशिका में केंद्रक की खोज देखिए किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने। ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा, रॉबर्ट ब्राउन के द्वारा देखिए कोशिका में केंद्रक की खोज की थी। अगला क्वेश्चन देखिए, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चेचक के टीके की खोज किसने की थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा एडवर्ड जेनर। ऑप्शन ए आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? देखिए सही आंसर होगा लुई पाश्चर। ठीक है, रेबीज के टीके की खोज लुई पाश्चर के द्वारा की गई। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, विषाणु की खोज किसने की थी? तो देखिए इसका सही आंसर होगा इवानोवस्की। ठीक है, विषाणु की खोज इवानोवस्की के द्वारा की गई। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, इवानोवस्की। अगला क्वेश्चन है, स्टेथोस्कोप का आविष्कार किसने किया था? तो देखिए इसका सही आंसर होगा लेनेक। ठीक है, स्टेथोस्कोप का आविष्कार लेनेक के द्वारा किया गया। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा, लेनेक। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की कुल कितनी हड्डियां होती हैं? देखिए हड्डियों की संख्या कुल कितनी होती है मानव शरीर में? तो सही आंसर होगा 206, 206 कुल हड्डियां होती हैं मानव शरीर के अंदर। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। अगर आपसे यहाँ पे पूछ लिया जाए नवजात शिशु के अंदर कितनी हड्डियाँ होती हैं, तो वहाँ पे आपका सही आंसर होगा 300। ठीक है, नवजात जो शिशु होते हैं उनके अंदर हड्डियों की संख्या होती है 300 और जो मानव होता है उसके अंदर होती है 206। अगला क्वेश्चन देखिए, चलिए क्वेश्चन आ भी गया है तो देखिए नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या लगभग कितनी होती है? तो सही आंसर होगा 300। ऑप्शन सी आपका सही आंसर हो जाएगा। नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या कुल 300 होती है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मनुष्य के शरीर में पसलियों के कितने जोड़े होते हैं? सही आंसर होगा 12। ऑप्शन ए आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि है। तो देखिए शरीर की सबसे अधिक प्रबल अस्थि कौन सी होती है? सही आंसर होगा जबड़े में। ठीक है, जबड़े की जो अस्थि होती है शरीर की सबसे प्रबल अस्थि होती है। ऑप्शन बी आपका सही आंसर हो जाएगा जबड़ा। अगला क्वेश्चन है, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है। तो देखिए मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? सही आंसर होगा स्टेपिस। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार फिर से रिपीट करें, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो स्टेपिस आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी है। तो देखिए सही आंसर होगा मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी जो है फीमर होती है। ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, फीमर राइट आंसर। नेक्स्ट देखिए, ह्यूमरस अस्थि कहाँ पाई जाती है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा ऊपरी भुजा में। ठीक है, ह्यूमरस अस्थि जो होती है वो ऊपरी भुजा में पाई जाती है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, ऊपरी भुजा। अगला क्वेश्चन है, टीबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? तो देखिए इसका सही आंसर होगा टीबिया नामक हड्डी जो है किसमें पाई जाती है? टांग के अंदर। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टीबिया नामक हड्डी जो है टांग में पाई जाती है। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन है, दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व हैं।
देखिए इसका सही आंसर होगा दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व कौन सा है? कैल्शियम व फास्फोरस। ठीक है, दांतों और हड्डियों के अंदर देखिए कैल्शियम पाया जाता है, फास्फोरस पाया जाता है। ऑप्शन सी आपका सही हो जाएगा, कैल्शियम व फास्फोरस। तो फ्रेंड्स क्वेश्चन हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। आई होप आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना, अपने दस दोस्तों के साथ शेयर जरूर करना। ठीक है, अगर आप भी हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार विजिट करें चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। डेली आपको यहाँ पर लाइव क्लास प्रोवाइड कराई जा रही है, ऑफलाइन वीडियो भी आपको यहाँ पर मिल रही है, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट आपको ये वीडियो प्रोवाइड कराई जाती है। ठीक है, तो अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक जरूर करना और हमें कमेंट करके जरूर बताना आज की वीडियो आपको कैसी लगी, क्वेश्चन कैसे लगे, ये हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।